Hello there students, welcome back. ये क्वेश्चन है 2014 के गेट एग्जाम में से सेट 3 से। तो आपको minterms गिवन है, एज वेल एज स्पेसिफाई किया गया है कि इन minterms में से ये चारों डोंट केयर्स हैं। हमने ढूंढनी है एस ओ पी फॉर्म इस फंक्शन के लिए। ओके, तो के मैप फिल करते हैं। You can see 0 2 5। Okay, सबसे पहले डोंट केयर्स भरते हैं। 2 पे डोंट केयर है, यानी कि यहां पे 7 और 8 पे डोंट केयर है, तो 6 एंड 7, 7 यहां पे होगा, 8 यहां पे होगा, 13 भी डोंट केयर है, मींस यहां पे। ओके, तो ये सारे हैं डोंट केयर्स। ओके, तो अब minterms देखते हैं, यानी कि फंक्शन की वैल्यू 1 कहां कहां पे होगी। तो वो है 0, यानी कि यहां पे फंक्शन की वैल्यू है 1, 2 डोंट केयर है, 5, तो 5 आएगा, 4 5, 5 है यहां पर। ओके, उसके बाद 7 8 दोनों डोंट केयर्स हैं। देन वी हैव 10, तो 10 पे फंक्शन की वैल्यू है 1, यानी कि 10 आएगा यहां पर। ओके, उसके बाद है 13 डोंट केयर है, 15, 15 आएगा यहां पे। अब ये के मैप हमने बहुत बारी सॉल्व किया हुआ है, यह सबसे फेमस के मैप है गे, गेट एग्जाम में पूछा जाने वाला। तो एक प्राइम इम्प्लीकेंट ग्रुप ये बनेगा और दूसरा प्राइम इम्प्लीकेंट ग्रुप आप देख सकते हो ये बनेगा। ओके, देखो इन दोनों वंस को ग्रुप करने के लिए हम इन चारों को कंबाइन कर रहे हैं। ओके, अगर हम ऐसा नहीं करते तो ये एक एक का ही ग्रुप बनेगा और हमें बड़े ग्रुप्स चाहिए। Okay, we want biggest group, तो बिगेस्ट ग्रुप इन चारों, अ, सिंबल्स का बन सकता है। सिमिलरली ये भी सबसे बड़ा ग्रुप है, हम इससे बड़ा ग्रुप नहीं बना सकते, यानी कि इसे आगे एक्सपेंड नहीं किया जा सकता। Okay, so now let's write the minimum SOP form for these two prime implicants. तो सबसे पहले इस प्राइम इम्प्लीकेंट को एनालाइज करते हैं। तो आप देखो इन चारों कॉलम्स के लिए कौन से वेरिएबल की वैल्यू सेम रह रही है। यहाँ पे अगर आप देखो 0 इसके लिए और इसके लिए Q0 है, और इसके लिए और इसके लिए भी Q0 है, यानी कि इन सभी के लिए Q की वैल्यू है 0, तो Q बार। और आप देखो S की वैल्यू भी 0 है इन सभी के लिए, यानी कि इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए और इसके लिए S की वैल्यू 0 है, that means S bar. Okay, plus अगले प्राइम इम्प्लीकेंट को एनालाइज करते हैं, यानी कि इन चारों को। इनके लिए भी आप देखो Q की वैल्यू सेम ही है, यानी कि इन सभी कॉलम्स के लिए Q की वैल्यू है 1 और इन सभी के लिए Q की वैल्यू है 1, तो इन चारों के लिए Q 1 है, that means Q। Okay, Q bar नहीं आएगा। सिमिलरली इन चारों के लिए इन सभी आठों के लिए S की वैल्यू वन है। ओके, S की वैल्यू वन मतलब इन आठों के लिए, तो मतलब इनके लिए तो S वन ही है। ओके, दैट मीन्स S पे भी बार नहीं आएगा। तो आपका आंसर आया Q bar S bar plus Q S. Okay.